बोला, बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त को बदलना सीखो, मजबूरियों को मत कोसो, हर कंडीशन में जीना सीखो। नमस्कार प्यारे बच्चों, साथियों, देखो आज की जो हमारी अपडेट है कि भाई रिजल्ट में देरी क्यों चल रही है, क्या ऐसा व्यवधान है कि भाई ये रिजल्ट लेट हो रहा है, क्योंकि आना चाहिए था तीन दिन से लगातार सभी बच्चे, सभी साथी यही इंतजार कर रहे हैं कि भाई जल्दी से जल्दी रिजल्ट आना चाहिए। कई बार तो रात को भी जैसे बच्चे उठ के भी देखते हैं कहीं रिजल्ट तो नहीं आ गया। हमारे जैसे जो ये इस तरह की वीडियो बनाते हैं, जैसे मैं भी कई बार ये सोचता हूँ कि कभी रात को रिजल्ट तो नहीं आ गया, ठीक है। तो ये जो रिजल्ट है इसका क्या कारण है कि ये थोड़ा सा लेट से है। देखो इस पे हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे, सिर्फ मात्र तीन से चार मिनट की। तो देखो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि सबसे पहले तो यही नहीं पता था कि भाई जो सीएम कौन बनेंगे, तो इस तरह की वहां थोड़ा सा संशय की स्थिति थी, वास्तविकता का निश्चय नहीं था, ठीक है। तो अब ये तो कंफर्म हो गया कि सत्रह तारीख को जो शपथ लेंगे वो माननीय हमारे जो नायब सिंह सैनी जी हैं वो शपथ लेंगे, और उस शपथ के जो समारोह में हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी भी वहां उपस्थित रहेंगे। तो ये भी सच्चाई है कि भाई सत्रह तारीख से तो पहले रिजल्ट आना ही आना है, ठीक है। सत्रह से पहले तो रिजल्ट एक हजार परसेंट क्या कोई इसका तो कोई पैमाना नहीं है कि बाकी आएगा, ये सच्चाई है। और <clears throat> अब मैं आपको एक और बताता हूं कि जो भी पच्चीस हजार साथी है या पच्चीस हजार छह सौ अस्सी पचास जितने भी साथी हैं जिनका रिजल्ट आने वाला है, उनको JOINING LETTER भी हमारे PM साहब देंगे। और अब देखो कि इसमें विलंब क्यों है, जो रिजल्ट आना है इस रिजल्ट में विलंब क्यों है, इसका देखो कारण क्या है। इसका कारण यह है, इसका कारण यह है, देखो सबसे पहली बात तो यह है कि जो प्रेफरेंस भरवाई गई थी, जो भी प्रेफरेंस भराई गई थी उसमें बहुत से मैक्सिमम जैसे भाई जो भी साथी थे उन्होंने एक दो तीन चार पांच जैसे भर दिया। तो हो सकता है कि भाई अ, कोई यहाँ क्वालिफाई करता है, कोई चौथी इसमें करता है, कोई पांचवी में करता है। तो प्रेफरेंस में मैक्सिमम जो रिपीट के कैंडिडेट हैं उनका वेरीफाई करने में समय लग रहा है, ठीक है। क्योंकि यदि आनन फानन में रिजल्ट निकाला जाए तो हरियाणा पुलिस के बच्चों को फायदा बहुत कम मिलेगा, क्योंकि उनके जो छप्पन सत्तावन वाले हरियाणा पुलिस से जब छप्पन सत्तावन में जाएंगे तो जाएंगे तो जब प्रेफरेंस का फायदा ये है कि जब सीट है वो वैकेंट दिखाई देंगी तो जिसके कट ऑफ से नीचे नंबर है उनको वहां कट ऑफ में वो बच्चे आएंगे, ठीक है, तो वो सीट वैकेंट नहीं रहेगी, वो वेटिंग का मामला है वो खत्म हो जाएगा। कि भाई वेटिंग आएगी, इतने बच्चे छप्पन सत्तावन गए, तो वो चीज, वो जो रिपीट का मामला है उसमें थोड़ा सा समय लग रहा है, केवल ये एकमात्र यही मामला है। और मैंने एक बात लिखी है कि दुर्घटना से देर अच्छी, जब आपने इंतजार आज तक कर लिया, तेरह तारीख तक कर लिया और सत्रह से पहले रिजल्ट आना है, तो दो दिन में कोई बहुत बड़ा इंतजार नहीं होता, ठीक है। अब मैं कहूं कि आज आएगा, आज रात को आएगा, चौदह को रात को आएगा, तो ये तो कयास लगाए जा रहे हैं। कल, कल, अ, बहुत मैक्सिमम पॉसिबिलिटी थी कि कल आपका रिजल्ट आना था, ठीक है। लेकिन जब आप, अ, अभी मेरी बातें हुई तो वही ये प्रेफरेंस का जो मामला है, बोले इसमें वेरिफिकेशन में समय लगता है, क्योंकि बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने ग्रुप नंबर छप्पन का एग्जाम दिया, सत्तावन का, कई डिपार्टमेंट में एग्जाम दिया, कई रिपीट में हरियाणा पुलिस का एग्जाम दिया, और भी सी ग्रुप के बहुत से वेरियस प्रकार के एग्जाम हुए हैं। तो बहुत ही रिपीट का मामला है, तो रिपीट का मामला है तो प्रेफरेंस में ये वेरीफाई होने में समय लग रहा है, केवल एकमात्र यही कारण है। और मैं आपको बताता हूं कि <clears throat> देखो अब सीधा ज्वाइनिंग है, मेडिकल भी नहीं होगा और करेक्टर भी नहीं बनेगा, यानी कि डिपार्टमेंट ने खुद ये कहा है कि दो महीने के अंदर, दो महीने के अंदर खुद को मेडिकल करवा के जमा करवाना है, करेक्टर दो महीने में खुद बनवा करके फिर जमा करवाना है। जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसमें विद इन टू मंथ्स, दो महीने के अंदर वो डॉक्यूमेंट्स अपने पूरे करने हैं और वहां जमा करवाने हैं। और <clears throat> जो बायोमेट्रिक है वो डिपार्टमेंट खुद विद इन पंद्रह डेज में, पंद्रह दिन के अंदर खुद ही डिपार्टमेंट बायोमेट्रिक करवाएगा, ठीक है। तो जाहिर सी बात है सिर्फ रिजल्ट आना है और ज्वाइनिंग होनी है। और इन सभी पच्चीस हजार साथियों को सत्रह तारीख को पंचकुला में और <clears throat> जो हमारे माननीय सीएम साहब हैं उनकी शपथ का गवाह बनना है। तो सत्रह तारीख को इनको JOINING LETTER मिलेंगे और वो हमारे माननीय PM साहब देंगे। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आप रिजल्ट और एक दिन मत आओ, दो दिन मत आओ, लेकिन सत्रह से पहले तो आना चाहिए, मतलब आएगा। और इसमें प्रेफरेंस का मामला है, इसलिए थोड़ा सा विलंब है, ठीक है। तो यही मामला था, आज की यही अपडेट थी। बाकी सभी साथी जो भी नए हैं सब्सक्राइब करना, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करना, लाइक करना और Telegram join करना। सभी साथी छोटी बड़ी सब अपडेट मैं आपको वहीं सेंड करता हूं। और सभी साथियों को अग्रिम बधाई, बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।